जब भी कभी आप किसी पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी से रिलेटेड किसी कंपनी में इंटरव्यू देने जाओगे तो ये क्वेश्चन अक्सर पूछ लिया जाता है कि बताइए एक 11 के बी पोल्स में जो है कौन-कौन से materials use किए जाते हैं, और उससे रिलेटेड कुछ और जानकारी के बारे में भी आपसे क्वेश्चंस जो है पूछ लिए जाते हैं। ये हमारी कौन सी लाइन है? 11 केवी की लाइन है। अगर बात करें इस 11 केवी के लाइन में कौन से कंडक्टर्स यूज़ किए जाते हैं, तो आप चाहे तो रैबिट यूज़ कर सकते हैं, डॉग यूज़ कर सकते हैं या वीजल भी यूज़ कर सकते हैं। As per requirement, as per scope, as per project के हिसाब से जो है कंडक्टर्स वेरी करते हैं। बट सवाल ये आता है कि अक्सर जो है इंटरव्यूज़ में ये पूछ लिया जाता है कि 11 केवी के लाइन में जो एक सिंगल पोल में कौन-कौन से materials जो है लगे होते हैं, और इससे रिलेटेड और भी कुछ एक क्वेश्चन जो है आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग यही देखने वाले हैं। सबसे पहले चाहिए हमें एक पोल। आप चाहो तो एक पोल जो है वो 8 मीटर psc pole use कर सकते हो, आप चाहो तो 9 मीटर psc pole का यूज़ कर सकते हो, आप चाहो तो फिर 13 मीटर रेल पोल का भी यूज़ कर सकते हो, एज़ पर रिक्वायरमेंट और एज़ पर स्कोप के हिसाब से। फिर चाहिए होगा आपको एक बेस प्लेट। पोल के लिए गड्ढा करने के बाद सबसे पहले उस गड्ढे में बेस प्लेट डाला जाता है, फिर उसके ऊपर जो है पोल डाला जाता है, फिर उस गड्ढे को मिट्टी और ईंट के टुकड़े से अच्छी तरीके से भरा जाता है। पोल खड़ा होने के बाद उसके टॉप पर एक एफ ब्रैकेट को फिट किया जाता है, फिर एक वी क्रॉस आर्म को फिट किया जाता है वी क्रॉस आर्म के बैक क्लैम्प के थ्रू। फिर जो हमें चाहिए होगा तीन पिन इंसुलेटर। उस तीन इंस-, तीन पिन इंसुलेटर को हम लोग दो वी क्रॉस आर्म पे फिट करेंगे और एक हमारा जो फिट होगा वो हमारा एफ ब्रैकेट पे फिट होगा। इस सिंगल पोल पर अर्थिंग भी प्रोवाइड की जाती है, जिसके लिए हमें चाहिए एक कॉयल अर्थिंग। ये हमारा क्या है, कॉयल अर्थिंग है, जिसे पोल के 1200 एम एम दूरी पर जो है गाड़ा जाता है। इस कॉयल अर्थिंग को पोल के फैब्रिकेटेड मटेरियल से कनेक्ट करने के लिए हमें चाहिए eight S W G G I wire. Approximately आपको 800 ग्राम जो है eight S W G I wire जो है यूज़ हो जाएंगे। इस eight S W G I wire का यूज़ एफ ब्रैकेट के नट एंड बोल्ट से कनेक्ट करके फिर इसे जो है वी क्रॉस आर्म के बैक क्लैम्प के थ्रू इस पोल से तीन राउंड घुमाकर कॉयल अर्थिंग से कनेक्ट करते हैं। फिर इस पोल पर हम लोग anticlambing device जो है इंस्टॉल करते हैं। इस anticlambing device को इंस्टॉल करने के लिए हमें चाहिए अप्रोक्सीमेटली ढाई के जी का बर्बर्ड वायर। ये हमारा क्या है, बर्बर्ड वायर। और इस बर्बर्ड वायर को पोल पर फिट करने के लिए हमें चाहिए एक सेट टॉप क्लैंप और एक set bottom clamp. Anti climbing device को इसलिए हम लोग पोल पर इंस्टॉल करते हैं ताकि कोई अनऑथराइज्ड पर्सन इस पोल पर ना चढ़ सके।
फिर हमें चाहिए एक 11 kV danger board. इस danger board को पोल पर फिट करने के लिए हमें चाहिए एक danger board क्लैम्प। इसके हेल्प से हम लोग danger board को इस पोल पे फिट कर देते हैं। एज पर रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस सिंगल पोल पर स्टे सेट भी फिट किए जाते हैं। स्टे कहाँ पर लगता है और कौन-कौन से material use होते हैं उस स्टे सेट में, तो इस वीडियो का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो एक सिंगल 11 के वी पोल में हमारा उसके लिए हमें चाहिए एक psc pole या रेल पोल, एक बेस प्लेट, एक F bracket, V cross arm with clamp एक नंबर, पिन इंसुलेटर तीन नंबर, कॉयल अर्थिंग एक number, eight S W G I wire चाहिए 800 ग्राम और anticlambing device चाहिए एक सेट और आपका danger board एक सेट और स्टे जो है एज पर रिक्वायरमेंट एक या दो आपका लग सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और अपने इलेक्ट्रिकल फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching my videos. Good luck and have a nice day.